हेलो, गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। आज मैं आप सबको पाठ आठ हिंदी लिटरेचर का तितली और कली पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे जो है वो सिखाऊँगी। ये एक कविता है तितली और कली की। तितली होती है जिसको हम इंग्लिश में बटरफ्लाई बोलते हैं। कली मतलब एक फूल जब खिलता है उससे पहले जो कली होती है उसकी। चलिए अब हम इसे पहले पढ़ते हैं, फिर हम आपको इसको समझाएंगे। हरी डाल पर लगी हुई थी नन्ही सुंदर एक कली, तितली उससे आकर बोली, तुम लगती हो बड़ी भली। अब जागो तुम आंखें खोलो और मेरे और हमारे संग खेलो। फैले सुंदर फैले सुंदर महक तुम्हारी, महके सारी गली गली। कली छिटक कर खिली रंगीली, तुरंत खेल की सुनकर बात। साथ हवा में लगी भागने, तितली छूने उसे चली। यहाँ तितली बोलती है, हरी डाल पर लगी हुई थी, वो जो थी वो हरी डाल पर, जैसे फूल होता है फूल हरी डाल पर लगता है, ऐसे ही जो कली होती है कली के बाद ही फूल खिलता है। तो कली जो थी हरी डाल पर लगी हुई थी। नन्ही सुंदर एक कली, एक प्यारी छोटी सी कली थी। तितली उससे आकर बोली, तितली ने उससे आकर बोला, तुम लगती हो बड़ी भली, तुम तो बहुत अच्छी लग रही हो। अब जागो तुम आंखें खोलो। अब मतलब तुम जाग जाओ और अपनी आंखें खोलो, अपने पंख और अपनी जो पत्तियां हैं उनको खोलो और हमारे संग खेलो और हमारे संग में खेल खेलो। फैले सुंदर महक तुम्हारी, तुम्हारी जो महक है, तुम्हारी जो खुशबू है वो हर तरफ फैल जाए। महके सारी गली गली, और तुम्हारी जो खुशबू है वो सारी गली गली पूरे जग में हर जगह फैल जाए। कली छिटक कर खिली रंगीली, कली एकदम से खिल गई, मतलब कली जो है उसके जो पत्तियां थी वो खिल गई, फूल हो गया। तुरंत खेल कर सुनकर बोली, खेल की बात सुनकर तुरंत खिल गई वो। साथ हवा के लगी भागने, और हवा के साथ में वो भी भागने लगी, मतलब जैसे हवा चल रही थी वैसे उसके भी जो पत्तियां थी वो लहरा रही थी इधर उधर, वो भी भाग रही थी। तितली छूने उसे चली, और तितली जल्दी से उसको छूने आ गई। आशा करती हूँ कि आपको ये पाठ समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।